तो गाइज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं NYP new young players और FBM मतलब फाइनल बिड मैच के बारे में कि ये दोनों चीज़ें होती क्या हैं। लेकिन गाइज उससे पहले मैं आपको कुछ बताना चाहता हूं। मैंने अपने बहुत सारे वीडियोस में आपको IIPKL के बारे में बताया है, Indo International Premier Kabaddi League के बारे में। तो मैं आपको बता दूं कि IIPKL ने कॉन्टेस्ट रखा है जिसका नाम है IIPKL contest. तो आपको करना क्या है, आपको एक इमेज या फिर वीडियो शेयर करना है अपने एक यूनिक कबड्डी मूव का। अगर आप कबड्डी खेलते हो तो आपको पता होगा कि मूव क्या होता है, मतलब किसी भी आप जो भी मूव यूज़ करते हो, अगर आप कबड्डी खेलते हो तो आप मूव ज़रूर यूज़ करते होगे कोई ना कोई। तो आपको उसका एक फ़ोटो या फिर वीडियो शेयर करना है। अब कहाँ करना है, तो जैसा मुझे IIPKL ने बोला है वो आपको मुझे शेयर करना है। मुझे कहाँ करना है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ट्विटर या फिर फेसबुक पर भी कर सकते हो, दो सबका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में है। या फिर आप मुझे ईमेल आईडी पर वो वीडियो को भेज सकते हो, वो ईमेल आईडी अभी आपको अपने स्क्रीन पर दिख रहा होगा। तो आप मुझे यहाँ पर वो वीडियो या फिर इमेज को शेयर कर सकते हो। मैं उसको अपना जो इंस्टा पेज है वहाँ पर अपलोड करूँगा एंड टैग कर दूँगा आपका मतलब जो अकाउंट है इंस्टाग्राम पे वहाँ उसको टैग कर दूंगा एंड #IIPKL contest डाल देना है। इसका जो रिज़ल्ट है वो 24 मार्च को आ जाएगा और 5 विनर्स निकलेंगे और उनको मिलेगा IIPKL का मर्चेंडाइज। तो गाइज अगर आप मर्चेंडाइज जीतना चाहते हो तो यार जल्दी करो, क्योंकि बहुत कम लोगों ने अभी तक किया है, तो आपके जीतने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, तो जल्दी करो और जीत जाओ। हम बढ़ते हैं वीडियो की तरफ, क्योंकि वीडियो होने वाला है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग। तो आप क्या कीजिए, बस शुरू से लेकर अंत तक इस वीडियो को देखते रहिए।
This video is powered by My Team 11। My Team 11 India का सेकंड लार्जेस्ट फैंटेसी प्लेटफॉर्म है। यहाँ पर आप बिना टाइम गवाए बहुत सारे पैसे कमा सकते हो। यहाँ पर आपको दो मोड्स मिल जाते हैं, सेफ प्ले और रेगुलर प्ले। सेफ प्ले में आप अपनी टीम को मैच के बीच में भी चेंज कर सकते हो, वहीं पर रेगुलर प्ले में आपका टीम जो है वो 1 घंटे पहले ही फ्रीज हो जाएगा। ये एक वेरी ट्रस्टेड एप्लीकेशन है क्योंकि इसको वीरेंद्र सहवाग प्रमोट करते हैं, तो आप इस पर बहुत ज़्यादा फेथ रख सकते हो। वहीं पर गाइज इसमें जो विड्रॉल फीचर है वो बहुत ज़्यादा तेज़ी है, आप 24 घंटे के अंदर इसमें से पैसे निकाल सकते हो। और इसका जो मतलब आप कह सकते हो ये फास्टेस्ट ग्रोइंग फैंटेसी एप्लीकेशन है। इसका बेस जो है वो 1 करोड़ से भी ज़्यादा है और यहाँ पर आपको 24 घंटे कस्टमर सपोर्ट मिल सकते हैं, मतलब आप कभी भी कॉल करके आप बात कर सकते हो, कस्टमर सपोर्ट ले सकते हो। एंड गाइज अब माई टीम 11 में आपको 9 लैंग्वेजेस मिल जाएंगे, मतलब आप जहाँ रहते हो आपको जो लैंग्वेज पसंद है आप उसमें ही ये खेल सकते हो, जो बहुत मतलब शायद ही कोई एप्लीकेशन में होगा। तो गाइज़ आप जल्दी से जाके इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करो, डिस्क्रिप्शन में मैंने इसका लिंक दे रखा है। एंड लॉगिन करते समय आप मेरा ही रेफरल कोड यूज़ करना जो अभी आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, ताकि आपको स्टार्टिंग में खेलने के लिए कुछ पैसे फ्री में मिल जाएं।
तो गाइज पहले हम बात करते हैं न्यू यंग प्लेयर्स के बारे में। तो गाइज ये होता क्या है, तो जैसा अभी है कुछ दिनों पहले एक लिस्ट इलीट रिटेन प्लेयर्स का लिस्ट, तो गाइज हम देखते हैं कि ऑप्शन में बहुत सारे कैटेगरीज के प्लेयर होते हैं। लास्ट सीजन हमने ऑप्शन में देखा था कैटेगरी ए बी ऐसा होता है ना। तो जो मतलब बहुत बड़े बड़े प्लेयर्स होते हैं, मतलब अभी के वक्त में जैसे सिद्धार्थ देसाई, पवन कुमार सहरावत, Rahul Chaudhary, Pardeep Narwal, रोहित कुमार, अगर ये सब ऑप्शन में जाते हैं तो ये होंगे कैटेगरी ए में। और फजल अतरचली ये कैटेगरी ए के डिफेंडर में होंगे, कैटेगरी ए का रेडर होता है, कैटेगरी ए का ऑलराउंडर होता है। तो ऐसे ही होता है कैटेगरी बी। तो कैटेगरी बी में कौन आ सकता है? तो कैटेगरी बी में हो सकते हैं रोहित गुलिया, ऐसे कुछ प्लेयर्स हो सकते हैं। उससे फिर नीचे जाता है, फिर उससे नीचे जाता है, तो उससे नीचे जाता है वो जो नेशनल से आता है उसको उसमें डाला जाता है। तो एक ऐसा ही लिस्ट होता है NYP का, न्यू यंग प्लेयर्स का। तो उनका एज 20 से नीचे होना चाहिए, तभी आप NYP में जा सकते हो एंड आपको वहाँ पर खरीदा जाएगा। आप NYP के तहत टीमों में जा सकते हो। तो ये तो होता है NYP जो 20 से कम के होते हैं ऑप्शन में हमें देखने को मिलते हैं एंड वो हमें जब ऑक्शन होगा तब उनका लिस्ट हमें पता चलेगा। वहीं पर बात करें FBM के बारे में, फाइनल बिड मैच के बारे में, तो गाइज़ ये होता क्या है? तो गाइज़ पहले तो अभी हमने देखा रिटेंशन प्रोसेस हुआ, तो वहाँ पर आपको बोला जाएगा कि आप अपने प्लेयर्स को रिटेन करो, आपको जितने करना है। तो आप जितने कम प्लेयर्स को रिटेन करोगे आपको उतना ज़्यादा FBM card मिलेगा और आप उसका यूज़ क्या कर सकते हो, आपको उससे घाटा भी हो सकता है और फ़ायदा भी हो सकता है। जैसे Pardeep Narwal और पटना की हम बात करते हैं, ठीक है। तो पटना ने मतलब कह सकते हो कि Pardeep Narwal को छोड़ दिया, ठीक है। उन्होंने सोचा कि Pardeep Narwal को कम में खरीदेंगे एंड मैं उनको FBM use करके अपने टीम में ले लूँगा, ठीक है। तो Pardeep Narwal को उनको 70 लाख देना है, लेकिन पटना कह रही है कि नहीं मैं आपको रिटर्न नहीं कर रहा, मैं आपको छोड़ रहा हूँ, ठीक है। तो वो जा रहे हैं फिर ऑप्शन में, तो ऑप्शन में उनको जयपुर 60 लाख में अपनी टीम में ले ले रही है। तो वो FBM का यूज़ करके 60 लाख में ही फिर से पटना बुला सकते हैं अपनी टीम में। लेकिन अगर वही जयपुर ने 90 लाख या फिर 1 करोड़ कर लिया तो फिर अगर इनको खरीदना है तो 1 करोड़ देना होगा, मतलब घाटा हो गया और फ़ायदा हो गया। तो वो डिपेंड है, अगर आप दिमाग से खेलो तो आपको फ़ायदा हो सकता है और अगर आपसे थोड़ी सी भी गलती हुई तो आपको बहुत बड़ा नुकसान देना पड़ेगा। तो ये होता है FBM। आप जितने प्लेयर्स रिटेन कर रहे हो उसके हिसाब से आपको FBM मिलता है। तो FBM का यूज़ ये होता है, आप FBM दिखाकर किसी भी प्लेयर को अपनी टीम में ले सकते हो, अपने पुराने प्लेयर को।
तो
गाइज I hope आपको NYP और FBM के बारे में सब कुछ पता चल चुका होगा। एंड ऑक्शन के रिलेटेड अभी बहुत कुछ अपडेट आना बाकी है, बहुत कुछ अपडेट आने वाला है एंड प्रेडिक्शन वीडियोस आने वाले हैं कि कौन से टीम कौन से प्लेयर को खरीद सकती है, कौन से प्लेयर और रिटेन हो सकते हैं या फिर जो भी है वो सब वीडियो जल्दी आने वाला है। तो आप स्टे ट्यून्ड रहिए चैनल के साथ। और बस यही थी वीडियो, I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो नीचे कमेंट्स में लिखकर बताइए कैसे लगी आपको ये वीडियो। अच्छी लगी लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को बजाइए ताकि हम जैसे अगली कबड्डी वाली वीडियो बनाऊँ उसकी नोटिफिकेशन आपके पास आ जाए। और आपको कुछ नहीं करना, बस अगली वीडियो के लिए वेट करना है।